सेम वही प्रोसीजर देखो नंबर्स बहुत छोटे छोटे ये क्वेश्चन पूछा गया है इसलिए। और आप फॉर्मेलिटी वाइज यहाँ पे स्क्वायर लिखना, पर इसका एडिशन मत करना। जो टॉपिक करता था तो मैं हमेशा सोचता था, यार, एक ही फॉर्मूले से क्यों ना मैं एक टॉपिक करूँ। दोस्तों, Pradeep Giri Academy इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं, जिस टॉपिक का नाम है कोरिलेशन कोएफिशिएंट ऑफ़ कोरिलेशन बहुत सारे यूनिवर्सिटी में ये जो टॉपिक है कोएफिशिएंट ऑफ़ कोरिलेशन इस नाम से दिया है। कहीं पे कोरिलेशन इस लेसन का नाम रख दिया गया है, कहीं पे STATISTICAL TECHNIQUES इसके अंदर ये सब टॉपिक दिया है। तो दोस्तों अगर आपके सिलेबस में अगर ये टॉपिक है तो याद से करके जाना, क्योंकि ये पासिंग में बहुत अच्छा रोल प्ले करता है। अब आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर यही तो टॉपिक सबसे ज्यादा कंफ्यूजिंग लगता है, इसमें बहुत सारे फॉर्मूले हैं, बट जो आपके सामने जो आपके आपके दोस्त जो आपको पढ़ा रहे हैं दोस्तों, आपके लिए बहुत सिंपल फॉर्मूला लेकर आए हैं। मैं भी जब मेरे टाइम पे ये जो टॉपिक करता था तो मैं हमेशा सोचता था यार एक ही फॉर्मूले से क्यों ना मैं एक टॉपिक करूँ, क्योंकि हमारे एग्जाम में जब हमें क्वेश्चन आता तो वहां पे वो क्या लिखते हैं, कंप्यूट या फाइंड कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन। वहां पे वो नहीं, ये मेथड नहीं मेंशन करते कि स्टेप डेविएशन मेथड से सॉल्व करो, ये मेथड से सॉल्व करो, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है कि हमें कौन से मेथड से सम सॉल्व करना है। अब हमारे पास कैल्सी है तो हम कौन से ही वैल्यू, वैल्यू अगर कितना भी बड़ा हो उसे हम सॉल्व कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो प्लीज मैं जो मेथड बता रहा हूं वही एक मेथड से आप यहाँ पे सम सॉल्व कर सकते हो और ये मार्क्स आपके मुट्ठी में। तो वीडियो को लास्ट में अगर बहुत अच्छा लगा आपको तो वैसे तो लास्ट में आप कमेंट करने वाले ही हो, पर अभी जितना हो सके उतना वीडियो को शेयर कर दो, या तो पूरा वीडियो देख लो फिर शेयर करो, पर अच्छे से ये मो-, ये जो मॉड्यूल है पूरा का पूरा वो करना है। इसके बाद मेरा रैंक वाला आएगा, वो वाला भी करना है। तो ये इसमें जो चीजें मैं बता रहा हूँ, बस चार क्वेश्चन इस टॉपिक का कर लिए ना, इस टॉपिक का पूरा का पूरा मार्क्स आपके मुट्ठी में। बस याद रखना, कैल्सी अच्छे, अच्छे से यूज करना। तो दोस्तों यहाँ पे ये चार फॉर्मूले बस आपको याद रखना है, इससे ज्यादा कुछ भी याद करने की जरूरत नहीं है। इसमें देखो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन को हम स्मॉल are से डिनोट करते हैं, और हमेशा याद रखना कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का आंसर जो है वो हमेशा माइनस वन से वन के बीच में आता है, ये हमेशा याद रखना। अगर आपका आंसर इससे इधर उधर हुआ तो समझ जाना कि आप कुछ गड़बड़ कर रहे हो कैलकुलेशन में। और आर का जो वैल्यू है दोस्तों वो क्या आएगा, covariance of X and Y, इसका फॉर्मूला है upon sigma X into sigma Y. अब covariance of X and Y का जो फॉर्मूला है दोस्तों वो क्या है, one upon N summation of X Y minus X bar और वाई बार, ये भी हो गया। Then यहाँ पे सिग्मा एक्स दोस्तों इसका अंडर रूट में फॉर्मूला है, देखो एक्स है इसलिए one upon N summation of X का स्क्वायर माइनस एक्स बार का स्क्वायर। और यहाँ पे दोस्तों सिग्मा वाई का जो आंसर है वो क्या आएगा, one upon N summation of यहाँ पे क्या आएगा Y square minus Y bar का स्क्वायर। तो प्लीज अगर मैं यहाँ पे फॉर्मूले देखो, मैं यहाँ पे पहले से फॉर्मूले नहीं लिख रहा हूँ, हर फॉर्मूला मैं यहाँ पे लिखूंगा और तरीका बताऊंगा कैसे आपको याद रखना है। देखो ये एक्स है तो इसमें पूरा टर्म एक्स है, ये वाई है तो पूरा टर्म वाई है। देखो यहाँ summation Y square Y bar square है और आगे वन अपॉन एन है। ये तो बहुत ईजी है, समीशन ऑफ एक्स वाई, यहाँ पे x, x bar Y bar है। अब यहाँ पे आपको एक्स बार और वाई बार ये आपने पहले भी सॉल्व किया होगा, summation of X upon N और वाई बार क्या होगा, summation of Y upon N. तो इतने फॉर्मुलेस बस आपके दिमाग में होने चाहिए, आंसर ऐसे आएगा। अब दोस्तों यहाँ पे मैं क्वेश्चंस लेकर आया हूं, क्वेश्चंस में बहुत सारी चीजें मैंने टेबल वेबल पहले से ही बना दिया। रीजन ये है कि वीडियो जो है बहुत बड़ा ना हो और कम से कम टाइम में आप बहुत अच्छा मार्क्स स्कोर कर सक, सकते हो, इसलिए टेबल का बहुत सारा पार्ट मैंने पहले ही कर दिया है। अब दोस्तों देखो क्वेश्चन कैसा आएगा, कंप्यूट केपी कोएफिशिएंट, मतलब Karl Pearson coefficient of correlation. आपको इसी वर्ड पे फोकस करना है, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन दिया है क्या, कहीं कहीं वो बोलेंगे compute small R, small R मतलब भी वही होता है ये। अब देखो यहाँ पे ये पहला डिमांड इन क्विंटल दिया है, दूसरा प्राइस पर केजी दिया है, मैंने यहाँ पे पूरा लिखा नहीं है, समझ जाना। और ये देखो यहाँ पे ये क्वेश्चन है, हमारे बुक में ये क्वेश्चन दूसरे मेथड से सॉल्व है, पर यहाँ पे देखो मैं जो मेथड बताऊंगा वही मेथड आप हर सम में सॉल्व करना। इसके बाद एक और सम इसी मेथड से सॉल्व कराऊंगा, देखो आपका आंसर आएगा, बुक से आंसर से भी मैच कर लेना। अब दोस्तों देखो यहाँ पे ये जो हमारा क्वेश्चन है, अब यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले पहले वाले को आपको एक्स ले लेना है, कैपिटल एक्स, दूसरे वाले को कैपिटल वाई, और वर्टिकल फॉर्म में टेबल बना देना। देखो अगर कोई भी चीज अगर आप सॉल्व कर रहे हो, इतना मार्क्स पा रहे हो, क्योंकि सिक्स मार्क्स अगर आपको लेना है तो थोड़ा बहुत यहाँ पे टेबल भर के दिखाना होगा। अब मैं इसलिए टेबल का पार्ट यहाँ पे रखा हूं, पर मैं अभी टेबल ये भरने उरने वाला नहीं हूं, मैं आपका वीडियो लंबा नहीं करना चाहता, पर आपको एग्जाम में करना है। या एक्स स्क्वायर मतलब आपको ये 65 का स्क्वायर करना है, फिर 66 का स्क्वायर, 67 का स्क्वायर, कैलसी से फटाफट रख के पूरा लिख देना है। फिर वाई स्क्वायर भी ऐसे ही आपको करते जाना है, 67 का स्क्वायर। फिर एक्स वाई मतलब यहाँ पे आपको क्या करना है, ये दोनों टर्म को, जैसे ये दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखो, हाँ। पर मैं यहाँ पे क्या करूंगा पता है, हम यहाँ पे क्या करेंगे कि डायरेक्ट कैलसी में, पर आप जब सम सॉल्व करना, क्योंकि उसमें मिस्टेक होने के बहुत चांसेस हैं कि आप यहाँ पे बार बार लिखोगे तो हो सकता है कभी कभार गड़बड़ कर दो, इसका आप समीशन मत लेना, आप डायरेक्ट यहाँ पे सभी का स्क्वायर लेके समीशन निकाल देना। देखो हमें क्या क्या चीजें चाहिए, हमें सबसे पहले मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूं हमें क्या क्या चीजें चाहिए। हमें सबसे पहले दोस्तों फॉर्मूला आपको पता होगा, हमें समीशन ऑफ एक्स चाहिए, मतलब ये पूरे का प्लस। तो चलो निकालते हैं कैल्सी। अब मेरा ध्यान इधर उधर नहीं होना चाहिए, पूरा का पूरा बोर्ड पे ध्यान। 65, 66, 67, 67, 68, 69, 70 एंड 72। तो देखो 72, एक बार मैं देखो रीचेक भी करना बहुत जरूरी है। 72, 69, 70, 69, 68, 67 दो बार है, 66 एंड 65, परफेक्ट। 544 कितना है दोस्तों, 544। वो तो ऐसे भी आप यहाँ पे लिख सकते हो समीशन ऑफ एक्स 544। सेम यहाँ पे ये आपको करना है, 67 प्लस 68, लिखते टाइम ही अच्छे से लिखो कि आपको रीचेक ना करना पड़े। 65, 68, 72, seventy two sixty nine seventy one five fifty two. तो यहाँ पे समीशन ऑफ वाई जो है वो कितना है, फाइव फिफ्टी टू। दो चीजें हमने निकाल दी है। बाद में आप समीशन ऑफ हमें क्या चाहिए, एक्स स्क्वायर चाहिए। आप क्या करोगे यहाँ पे, ये बस फॉर्मेलिटी के लिए लिखना, पर एक्स स्क्वायर यहाँ कैल्सी से अच्छे से निकालना कि जिसमें रॉन्ग ना हो। देखो ये 65 लिख रहा हूँ, 65 स्क्वायर अपने कैल्सी में डायरेक्ट स्क्वायर लिखा, plus 66 square plus 67 square plus 67 square plus 68 square plus 69 square plus 70 square plus 72 square. तो दोस्तों यहाँ पे समीशन ऑफ एक्स स्क्वायर का जो आंसर है वो कितना आया, 37028। ये पूरे आंसर्स को दो बार चेक कर लेना क्योंकि इसमें रॉन्ग ना हो। और आप फॉर्मेलिटी वाइज यहाँ पे स्क्वायर लिखना, पर इसका एडिशन मत करना। हो सकता है कभी कभार आप किसी का स्क्वायर गलत लिख दो तो प्लस में दिक्कत हो जाए, तो आप ऐसे स्क्वायर फॉर्म में आंसर अलग से निकालना, ये वाले का प्लस मत करना। फिर यहाँ पे जो आंसर आया यहाँ पे आप लिख दो बस, कौन सा इसमें से एक आध वैल्यू अगर आपका रॉन्ग भी हो तो कोई आपको पकड़ने वाला नहीं, आपका फाइनल आंसर तो परफेक्ट है ना। अब दोस्तों ये होने के बाद अब समीशन ऑफ क्या निकालना है आपको, वाई स्क्वायर। ये भी आपको ऐसे ही निकालना है, ये पूरे का स्क्वायर करके एडिशन करो। देखो यहाँ पे 67 square plus 68 square plus 65 square plus 68 square plus 72 square plus 72 square plus 69 square plus 71 square. तो दोस्तों यहाँ पे 38132 ये हमारा आंसर आया है, ये भी हो गया। अब ये होने के बाद हमें क्या करना है दोस्तों, x और y मतलब ये दोनों को मल्टीप्लाई करके वो पूरे का भी अपने को प्लस चाहिए। तो यहाँ पे हमें एक और क्या चाहिए, summation of x and y। अब देखो x एंड y का समीशन अगर मुझे निकालना है तो 65 मल्टीप्लाई बाय 67, ये भी कैल्सी से ही करना, आप मल्टीप्लाई कर करके वहां पे लिख देना, पर एक ही बार में पूरा निकाल लेना। 66 मल्टीप्लाई बाय 68 प्लस 67 मल्टीप्लाई बाय 65, प्लीज इसमें कुछ गड़बड़ मत करना। 67 मल्टीप्लाई बाय 68, ध्यान रखना कि आप कैल्सी में मल्टीप्लाई कर रहे हो। 68 मल्टीप्लाई बाय 72 प्लस 69 मल्टीप्लाई बाय 72 प्लस 70 मल्टीप्लाई बाय 69 प्लस 72 मल्टीप्लाई बाय 71। तो दोस्तों यहाँ पे इसका जो आंसर आया वो क्या आया, 37560। ये इसका आंसर आया। अब दोस्तों यहाँ पे आपने सभी वैल्यूज को निकाल लिया है। अब आपको क्या करना है, आंसर आपका निकालना है। थोड़ा सा मैं ये वाले पार्ट को यहाँ कर दे रहा हूँ। ये जो आपका सॉल्यूशन वाला पार्ट है आपका टेबल के नीचे आपको लिखना है।
अब यहाँ पे हम सबसे पहले क्या निकालेंगे दोस्तों, X bar, summation of X upon N, ऐसे लिखना है आपको। समीशन ऑफ एक्स कितना है दोस्तों, 544 अपॉन एन कितना है, हाँ एन आपको देखना है 1 2 3 4 5 6 7 8, एन कितना है दोस्तों, 8 है, तो आप यहाँ पे एन इक्वल टू 8 भी लिख दो। तो फाइनली देखो 544 डिवाइड बाय 8, तो आंसर आ रहा है 68। तो एक्स बार के बाद Y bar, summation of Y upon N. अब देखो समीशन ऑफ वाई जो है कितना है, 552 डिवाइड बाय 552 डिवाइड बाय 8, 69, 552 डिवाइड बाय 8, 69, यहाँ तक हो गया। अब ये होने के बाद दोस्तों आप सबसे पहले इसका आंसर निकाल लो, covariance of X and Y का क्या है formula, 1 upon N summation of X Y X bar Y bar. ये जो मैं बता रहा हूँ ना, अगर आप अलग-अलग आंसर्स निकाल के रखोगे तो अगर आपका लास्ट का आंसर भी रॉन्ग हुआ तो भी आपको स्टेप्स के मार्क्स मिलेंगे। अब देखो 1 अपॉन एन, तो 1 अपॉन एन कितना है, 8 है। Summation of X and Y हमने निकाला है दोस्तों 37560 माइनस एक्स बार कितना है दोस्तों, एक्स बार अब भी हमने निकाला 68 मल्टीप्लाई बाय 69। जब आप कैल्सी में लोगे तो इस तरह से ब्रैकेट ले लेना तो दिक्कत नहीं रहेगा, वैसे तो रॉन्ग नहीं होगा पर ले लेना ऐसे ब्रैकेट। तो देखो यहाँ पे, अ, 37560, 37560 divide by 8, uh, bracket close minus 68 multiply by 69। तो फाइनली यहाँ पे आंसर दोस्तों 3 आया। तो covariance of X and Y का आंसर हमें मिल गया, कितना मिला, 3। अब हमें क्या निकालना है दोस्तों, sigma X and sigma Y. देखो अब अगर आप सिग्मा एक्स और सिग्मा एक्स का फॉर्मूला क्या आएगा दोस्तों, 1 upon N summation of X square minus X bar का स्क्वायर। वीडियो देख रहे हो उसी टाइम आंसर याद कर, अ, फॉर्मूला याद कर लो। अब देखो सिग्मा, अ, 1 अपॉन एन मतलब 1 upon 8 multiply by summation of X square कितना है, 37028 माइनस एक्स बार का स्क्वायर। एक्स बार का स्क्वायर कितना आएगा दोस्तों, एक्स बार, हाँ एक्स बार कितना है 68। तो यहाँ पे क्या आएगा दोस्तों, 68 का स्क्वायर। तो फाइनली अगर आपको इसे लिखना है तो देखो अंडर रूट में under root one by sorry one की जगह पे आप डायरेक्ट, अ, ये वैल्यू लिख दो, अ, 37028 डिवाइड बाय 8 माइनस 68 का स्क्वायर।
तो दोस्तों यहाँ पे जो हमने आंसर निकाला वो कितना है, two point one two one three. चाहिए फोर डेसिमल तक लिखो, कोई दिक्कत नहीं है। सेम वैसे ही आप सिग्मा वाई का निकालो, one upon summation of Y square, Y bar का स्क्वायर, वन अपॉन एन का वैल्यू कितना है दोस्तों, एट इंटू यहाँ पे समीशन ऑफ, अ, वाई स्क्वायर कितना आएगा दोस्तों, three eight one three two minus, uh, Y bar sixty nine का स्क्वायर। तो यहाँ पे three eight one three two divide by eight minus sixty nine का स्क्वायर। तो दोस्तों यहाँ पे two point three four five two. अब ये पूरा आंसर आने के बाद आपको क्या करना चाहिए, हेडिंग डाल देना कि, अ, कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन, और यहाँ पे देखो covariance of X and Y sigma X into sigma Y. ये कितना आंसर आपने निकाला दोस्तों, थ्री, और ये सिग्मा एक्स कितना है two point one two one three multiply by two point three four five two. थोड़ा बहुत पॉइंट में पीछे थोड़ा बहुत वेरिएशन होगा आंसर से तो कोई दिक्कत नहीं है, बट बाकी का आंसर सेम होना चाहिए। Two point three two point one two one three multiply by two point three four five two. तो दोस्तों यहाँ पे आंसर हमारा आ गया है zero point six zero three zero. Check कर लो, परफेक्ट आंसर आया दोस्तों। और आपके बुक में चेक करोगे तो वो उन्होंने अलग मेथड से किया, मैंने इस फॉर्मूले से किया, बस वही सेम फॉर्मूला। ऐसा मत सोचना कि इससे लिखोगे तो आपका मार्क्स नहीं मिलेगा, भाई इसी से लिख के मैंने यूनिवर्सिटी में टॉप किया है। ये सब मैंने खुद जो मैं मेथड यूज करता था वही मेथड मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूँ। तो प्लीज बहुत अच्छे से मैंने ये चीजों को सॉल्व कर दिया। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये क्वेश्चन मैं सोचा था कि मैं सॉल्व करूंगा, बट ये क्वेश्चन मैं आपके लिए रख रहा हूं कि प्लीज ये क्वेश्चन सॉल्व करके आप इसका आंसर बताओ। इसका आंसर याद से आपको बताना है। सेम वही प्रोसीजर, देखो नंबर्स बहुत छोटे-छोटे, ये क्वेश्चन पूछा गया है इसलिए तो प्लीज इसे आपको बताना है। तो इसका फाइनल आंसर क्या आएगा मुझे कमेंट करके बताना, जिससे कि आपका वीडियो बहुत लंबा भी नहीं होगा और मस्त ये वाला टॉपिक भी कवर हो गया। तो वीडियो को देखने के लिए दिल से thanks, thank you so much दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।